वीके नियूज उत्तरपरदेश उत्तराखंड सचका सार्थी का परचा देकर यहां से हमारी प्रत्यासी भुगांका सिंग का प्रचार करने की सुरुआत करी। मैं केराना 2014 जन्वरी के बाद पहली बार आया हूँ। केराना आकर आज का माहोल देखकर रदय को बड़ी सांती मिलती है। उत्तरपरदेश में 2014 के बाद देश के प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने उत्तरपरदेश के विकास की धुरा को अपने हाथ लिया। 2017 में भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार बनने के बाद योगी आदित्यनाच जी मुख्यमंत्री बने और उन्होंने विकास की घति को और तेज किया। समग्र प्रदेश के अंदर विकास की एक नई उत्सा की लहर दिखाई दे पड़ती है। हर व्यक्ति को मुख्त ठिका, हर व्यक्ति को मुख्त रासन, ये सारी योदनाए उत्तर प्रदेश में मोदी जी नो जो भेजी है, योगी जी ने नीचे तक उसको लागू की। मगर कोई भी प्रदेश हो, इसके विकास की प्रात्मिक सरत होती है कि वहाँ कानून और व्यवस्ता की स्थिती ठीक है। ये ही कोरोना है, केराना है, जहां पहले से लोग पलायान करें। भारत का सबसे विक्सित राज्य बनने जा रहा है। आज अभी मैं मित्तल परिवार के साथ बैठा था, कभी उनको भी पलायान करना पड़ा था, बड़े इत्मिनान से, परिवार के ग्यारा के ग्यारा सदद से मेरे साथ बैठे, उन्होंने कहा, अब हमें कोई भय नहीं है सब सांती से अपना व्यापार कारोबार कर रहे हैं। पार्टी की सरकार प्रचंड बहुमत से बनानी है, बस्चिम में दस तारिक को चुनाओ है, मैं प्रस्चिम उत्तपदेश के सभी मत्ताताओं को भारतिय जनता पार्टी की और से करबद्द निवेदन करता हूं, कि कहीं कोरोना के कारण हमारे कारेकरता आप तक नह में रखकर सुबह सुबह ही कमल के निसान पर भटन दबाकर प्रचंड बहुमत से भारती जनता पार्टी की सरकार यहां पर पनाई है, मित्रों, पूरे पस्चिम उत्तपदेश में, चाहे गन्ना किसान हो, चाहे मद्दूर हो, चाहे गरीब हो, चाहे यापारी हो, चाहे जमबर या नोईडा में रहने वाले लोग, सभी लोगों की एक ही आवास हुमाई परती है, कि तीस बार भाजपा, तीन सो बार दन्यवादा यह है ड्रीम मीडिया नेटवर्क और आप देख रहे हैं देश का पहला 24x7 डिजिटल न्यूस चानल VK News, ज्राष्टर के लाव